है हलो दोस्तों मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं दोस्तों मैं आप को डीवीकेम का एक test बताऊंगा dense bitumen मैक डम का तो आज हम डीवीकेम का एक test करेंगे bitumen extraction टेस्ट तो दोस्तों यह बाउल है । यह bitumen extractor है यह weight machine है balance बूलते हैं इसे इसे जीरो कर लेते हैं दोस्तों और बावल को इसमें रक करकि इसका वेट कर लेते हैं कि देखिए बावल का वेट आया है 835 ग्राम है इसमें 500 ग्राम जो हा फ howmm लेगे ये तो 500 ग्राम सेंपल लेने डिए वाद में ये 332 ग्राम हो जाएगा आएद्वोया इसमें यह दीवीम का टेस्ट है दोस्तों बिल्कुल 500 ग्राम अपन सेंपल लेते हैं 1335 आते तक यह 1335 ग्राम देखिए यह आ गया है अब दोस्तों इससे बेंजाइन से वाश करेंगे हम ताकि डामर पूरा इसका जो बिटुमिन है घुल के पूरा बाहर निकल जाए तो दोस्तों इसमें बेंजाइन एपलाई करके हम इसको वाश करते हैं ताकि मैटल बचे और बेंजाइन के साथ में बिटुमिन जो है घुल के पूरा निकल जाए यह फिल्ड पे बिटुमिन एक्स्टेक्शन टेस्ट करते हैं मैनुवली होता है दोस्तों ऐसा वीडियो जो है यूट्यूब पर आपने कभी नहीं देखा हो इसको वाश करने के लिए हम चम्मा से लाएंगे ताकि इसमें जो बिटुमिन है वो आसानी से पूरा बेंजाइन में घुल जाए यह फोड़ा वीडियो लंबा जा रहा है दोस्तों इसको दो बार भी वाश करना पड़ता है एक बार में वाश नहीं होता है तो लेकिन आप सही दान से सीख पाएंगे और जान पाएंगे इसके जो कि डीवीएम के कल्गुलेशन की सीट है जो दोस्तों मैं आपने नेक्स वीडियो में डालूंगा इस डीवीएम का जो परसेंटेज है कल्गुलेशन सीट जो है अभी आपको मैं फिल्ड को और अली बता रहा हूं कल अबी मिक्स का गया जो है वेट हो गया दोस्तों उन actu jour मिक्स प्लस बाूलending वेट है अब दोश्च को फ्रेस लागा जाते हैं कि इसमें जो डश्ट के पार्टिकल्स रहते हैं वो बाहर न जाए सिफ bitumen जो है वो बेंजाईन के साथ में घूल के बाहर निकल जाए इसे पूरे धकन को अच्छे से टाइट कर लिये जाता है दोस्तों उसके उपर अच्छे कवर करके इसे बाउल को घुमाये जाता है दोस्तों यह गेर लिवर है इसके माध्यम से और जो बेंजाईन जो है यह एक्स्ट्र जो रगता है बेंजाईन डामर घुल के इसमें निकल जाता है देखिए अब यह निकलेगा हम इसको घुमा रहे है यह देखिए बेंजाईन निकलना चलो गया है डामर सब घुल के यह मैटल जो है वाच नहीं लग गया उसमें से बिटुमिन कंटेंट निकलने लग गया तो बिटुमिन एक्सेक्शन टेस्ट का ऐसा वीडियो आपने नहीं देखा हो गया यह मैं हिंदी में बना रहा हूं इसमें मैंने सब्टाइटल्स भी डाले हैं आप चाहें तो इंग्लिश में भी हो गया हो अब देखते हैं खोलके वाच हुआ है कि नहीं अगर वाच हो गया होगा तो एकी बार में तो ठीक है नहीं तो दुबारा वाच करेंगे इसको यह देखिए साइड में यह बिंजाइन जो है बिटूमिन कंटेंट के साथ घुला हुआ रखते हैं बिंजाइन से इसलिए वाच करते हैं इसमें कि अच्छे से यह बिटूमिन इसमें घुल जाते हैं पेट्रोल से भी कर सकते हैं लेकिन पेट्रोल से जल्दी वाच नहीं ह पड़ता है देखिए दूस्तों यह वाश हुआ है लेकिन अच्छे से नहीं हुआ है इसमें अभी बिटुमिन कंटेंट और वाक्षी है तो इसको एक बार और वाश करेंगे हम तो यह डीबीम का डैंस बिटुमिन मैगडम का जोई है तो दूस्तों बिटुमिनस वर्प के लिए रोड कंस्ट्रक्शन और सिरिन्जिंग के लिए बहुत इंपोर्टेंट होता है लोग एक बार जालो बेन जाएंगे इस बार दोकर देखें के दोस्तों कि यह पूरा बूल जाएगा इसे के बेन जाएंग डाला वह फिर से काला हो गया है हो गया बस लगा लो फिल्टर के फिर से इसको वही फिल्टर पेपर पुराना वाला लगा देते हैं इसको फिर से पैक करके फिर से इसको खुमाएंगे बॉल को ताकि इसमें से जो बिटुमिन प्लस बेंजाइन जो है वह बाहर निकल जाए और मैटल बस बचे यह डामार का जूस बन रहे हैं दोस्ते इसको तब तक हुमाते हैं तब तक बेंजाइन जो है पुरा निकल नहीं जाता है भ्रची नहीं परिंग प्रफब्ड्ण जे लाए्ड़ू करेंगल यह देखिए मेटल पूरा वाश हो गया है अब इसको हम ड्राई करेंगे दोस्तों डीवी एम में जो दोस्तों थोड़ा सा 20 mm प्लस ओवर साइज मेटल जादा रहता है इसमें इसमें जो की इसी में बैलेंस रह जाता है इसको ड्राई कर रहा है जिन जिन देखिए बहुत आसानी से बढ़ जाता है इसमें ड़स्त और मेटल ही बैलेंस बचे रहे है बस वेट कर लो होगे ब्राई हो गया है इसका हम वेट करेंगे दोतों आफ्टर एक्षेक्ष्टन जो है इसका वेट करेंगे तेरा सो तीन ग्राम देखिए इसमें वेट आया है मतलब कि 32 ग्राम जो है वह बिटुमीन जो परसेंटेज है इसमें 32 ग्राम था दोस्तों इस प्रकार दोस्तों हम टेस्ट करते हैं वीटिमिन एक्टेक्षिन का क्योंकि सिवल इंजिनिंग और उसके लिए बहुत इंपोर्टेंट होता है रोड़ वर्क के लिए रोड कंस्ट्रक्षिन का और फ्रक चल रहा है देखिए यहमने अभी नया रोड बनाया है आगे अभी रोलिंग और पेवर आपको दिखेगा ये फिल्ड पे हम ऐसे ही टेस्ट करते हैं तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा दोस्तों इसके कल्कुलेशन सीड भी मैं डालूँगा तो मेरा चैनल सब्क्राइब करिए और हो सके तो लाइक भी करिए धन्यवाद